प्यारे बच्चों, मैं आपका वर्ग शिक्षक आर पी तिवारी, कक्षा छठी। आज हम सब पाठ नौ, बाल भारती का अस्तित्व अपना अपना नामक पाठ का अध्ययन और अध्यापन करेंगे। इसमें पक्षियों के बारे में बताया गया है, जिसमें पट्टू तोता का विशेष उल्लेख किया गया है। इस पाठ में बताया गया है कि प्रत्येक प्राणी की शारीरिक बनावट भिन्न भिन्न होती है। हमें अपना समय यह सोचने में बर्बाद नहीं करना चाहिए कि दूसरों के पास क्या है और अपने पास क्या नहीं है। हर एक को हमेशा अपने गुणों तथा अपनी योग्यताओं पर ध्यान देना चाहिए और उसे अधिक से अधिक विकसित करना चाहिए। इस कहानी में यही दर्शाया गया है। इसमें पट्टू तोता उदास है और वह उदास चेहरा लेकर अपनी माँ के पास जाता है तो उसका, उसकी माँ उदासी का कारण पूछती है तो वह कहता है कि मैं अपने अटपटी चोच के कारण उदास हूँ। तो उसकी माँ जंगल में एक ज्ञानी काका हैं, उनके पास ले जाती है और ज्ञानी काका उसे तमाम प्रकार की जानकारियों को देते हुए बताते हैं कि तुम सभी पक्षियों में भिन्न हो, क्योंकि बहुत सारे पक्षियाँ मांसाहारी हैं, लेकिन तुम मांसाहारी नहीं हो, तुम्हारी चोंच की बनावट ही ऐसी है और बाकी पक्षियों की चोंचें भिन्न भिन्न प्रकार की है। तो तमाम उदाहरण देकर के ज्ञानी काका उसे समझाते हैं और उसके समझ में आ जाता है और वह अपने पछतावे पर जो उसकी चोंच अटपटी है ऐसा समझा है, वह उसे उसके उसका भ्रम टूट जाता है और वह अपने चोंच पर गर्व करने लगता है और सभी पक्षियों के साथ मिल करके आत्मविश्वास के साथ उनकी चोंचें और अपनी चोंचों के बारे में चर्चा करता है। तो सभी पक्षियों ने मिलकर के यह सिद्ध किया कि पट्टू तोता में आत्मविश्वास अधिक भरा हुआ है। सभी के आंखों में आत्मविश्वास की चमक दिखाई दिया जब यह पट्टू तोता ने कहा। इस तरीके से पाठ का सारांश मैंने आपको बताया और मैं आप लोगों को व्हाट्सएप पर प्रश्न उत्तर भेज रहा हूँ, उसे लिख करके व्हाट्सएप पर जल्द से जल्द भेजने की व्यवस्था करें। धन्यवाद।